नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का DiscussionwithManoj में। और अब आज हम डिस्कस करेंगे जो daily current affair MCQ है हमारा 29 दिसंबर 2021 का, उसके बारे में। ठीक है, तो चलिए आइए डिस्कस करते हैं। भाई सबसे पहला प्रश्न है, जैसा कि आपको पता है कि आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे रोकना है और खुद आंसर करने की कोशिश करना है। तो आपको बताना है कि ये जो चार ऑप्शन है इनमें से कौन से असत्य हैं। तो क्वेश्चन क्या है कि जो भारतीय राष्ट्रीय Congress है उसके संबंध में चार पॉइंट दिए हैं, इनमें से कौन सा सही नहीं है वो आपको अलग करना है। तो पहला ऑप्शन है, क्या ये ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी? दूसरा, 28 दिसंबर 1885 को मुंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में Congress का प्रथम अधिवेशन हुआ था। दादा भाई नौरोजी को Congress का पहला अध्यक्ष चुना गया था। और आखिरी है कि कई विद्वान Congress के गठन के पीछे सेफ्टी वॉल्व का सिद्धांत देते हैं। अब आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा है, मतलब कि इसको सेफ्टी वॉल्व कहते थे कई लोग, है ना, कि अंग्रेज जो है इसको इस्तेमाल करते हैं और ये भारत के लिए जो है सेफ्टी वॉल्व का काम करती है। तो इनमें से कौन सा जो है असत्य है? तो होप सो आपने आंसर कर लिया होगा। तो सही आंसर इसका सी, सी वाला असत्य है। तो सी का ऑप्शन कौन सा था भाई? सी ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी का Congress का पहला अध्यक्ष चुना गया था। ये बिल्कुल गलत है क्योंकि दादा भाई नौरोजी नहीं थे, है ना, ये सबसे बुजुर्ग थे और ये आपने देखा होगा संविधान सभा में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे, ये आपको पता होगा। ठीक, अभी कौन था सबसे पहला, कौन था? तो वो थे व्योमेश चंद्र बख्शी, सबको पता होना चाहिए। चलिए, है ना, जैसा कि मैंने आपसे कहा, आपको मैं दिखा भी देता हूँ, व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है, ये थे सबसे पहले अध्यक्ष Congress के। ठीक है, अब देखिए क्यों अब ये सवाल इंपॉर्टेंट हो गया करंट अफेयर में, क्योंकि अभी देखो कब इसकी स्थापना हुई थी, आप वो सुन लो ज़रा। 28 दिसंबर है ना को सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी ने अपना एक सौ सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। तो अभी अगर क्वेश्चन आ जाए कि किस पार्टी ने हाल ही में अपना एक सौ सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया, तो याद रखिएगा Congress पार्टी है, जिसकी स्थापना जो है ए ओ ह्यूम ने ही की थी और इसके पहले अध्यक्ष जो थे वो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, है ना। और कुछ इसमें खास बात है तो मैं बता देता हूँ आपको। देखो यहाँ पे पढ़ लो इसको। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का अंग्रेजों ने सफलतापूर्वक दमन जरूर कर दिया था, लेकिन तब तक देश के अंग्रेजों के खिलाफ माहौल बन चुका था। इस क्रांति ने भारतीय जनमानस के भीतर एक नई तरह की राजनीतिक चेतना जगा दी थी। इसके बाद ही भारतीयों के लिए राजनीतिक मामलों में मंच बनाने की भूमिका लिखी गई है। तो आपको पता ही है इतिहास इतना सा। और इंडियन नेशनल Congress जैसी पार्टी अस्तित्व में आई, है ना, तो विकल्प सी को छोड़ करके बाकी सारे के सारे सही है। दरअसल अठारह सौ पचासी में बहत्तर प्रतिनिधियों की मौजूदगी में व्योमेश चंद्र बनर्जी, देखो अठारह सौ पचासी में जैसा कि सन लिखा हुआ है इस समय ये बनी है, ठीक है, और डेट कौन सी थी, अट्ठाईस दिसंबर ही थी। और कितने लोग थे उसमें, बहत्तर लोग थे और उनकी अध्यक्षता कर रहे थे व्योमेश चंद्र बनर्जी साहब। ठीक है, तो आज मतलब अट्ठाईस दिसंबर के दिन इन्होंने अभी हाल ही में अपना एक सौ सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
भाई अगला सवाल है, आपको बताना सीआरपीएफ, ये सीआरपीएफ है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ। इससे पहले भी मैंने जब पच्चीस दिसंबर वाला वीडियो डाला था तो उसमें ही मैंने इनके बारे में बताया था, ठीक है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन जो है वो सत्य है, मतलब कई सारे इसमें असत्य होंगे, ठीक है, आप समझ गए ना, एक सत्य होगा कोई, आपको ये बताना है, ठीक है, लेकिन इसमें से बताना है ए बी सी में से, इसमें से कौन से सत्य हैं, तो इसलिए घबराइएगा नहीं। अब चलो ढूंढते हैं फटाफट से कि भाई ये भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है, यह भारत सरकार के गृह मंत्रालय के तहत काम करता है, इसका प्रमुख काम पुलिस कार्रवाई में राज्य और संघ शासित प्रदेशों की सहायता करना और आतंकवाद पर लगाम लगाना है। अब बताना है आपको कि एक दो तीन में से कौन कौन से, पहला ऑप्शन ए, क्या सिर्फ ऊपर के दो सही हैं, या फिर आखिरी के दो सही हैं, या फिर पहला और आखिरी सही है, या फिर ये तीनों के तीनों सही हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इसका सही आंसर डी है, यानी कि ये तीनों के तीनों सही हैं, बिल्कुल सही बात है। भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है ये, और गृह मंत्रालय के अंदर ही ये काम करता है, है ना। और इसका प्रमुख कार्य क्या है भैया कि जो राज्य और संघ है ना, वहाँ पर पुलिस की सहायता करता है और आतंकवाद पर लगाम लगाने में मदद करता है। और मैंने आपसे एक बार पूछा भी था इससे पहले क्वेश्चन, आपको मैं बता दूं कि ये उन्नीस, उन्नीस सौ उनतालीस को ये बना है, है ना, उन्नीस सौ उनतालीस को ये बना था और तब इसका नाम कुछ और था, और फिर एक एक्ट लाया गया उन्नीस सौ उनचास में, ठीक दस साल बाद, और तब इसका नाम हो गया था सीआरपीएफ, ठीक है। चलिए थोड़ा सा बता देता हूँ आपको, यहाँ पर देखिए बस सीधे, तो यहाँ देखो क्राउन प्रतिनिधि पुलिस, ये इसका नाम था पहले, ठीक है। सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस, बिल्कुल डेट भी याद कर लीजिए, सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को ये अस्तित्व में आ गया था, ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस, और ठीक अट्ठाईस दिसंबर अभी अभी, इसीलिए आप समझ गए होंगे अट्ठाईस दिसंबर को इन्होंने अपना अस्तित्व दिवस मनाया होगा, तो जयंती मनाई इन्होंने अपनी। तो सीआरपीएफ अधिनियम यानी सीआरपीएफ एक एक्ट लाया गया और तभी से उन्नीस सौ उनचास में ही इसका नाम सीआरपीएफ हो गया, यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल हो गया। तो अट्ठाईस दिसंबर को इन्होंने अपनी दिवस मनाया था, ठीक है, क्योंकि उसी दिन तो बने ही है, आप समझ गए होंगे मेरी बात, एक्ट आया था ना उस दिन ये, ठीक है। लेकिन पहली बार जब ये बना तो उसका नाम क्राउन प्रतिनिधि पुलिस था। चलिए साहब अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाई अब राष्ट्रगान के बारे में आपको बात करना है कि भारतीय राष्ट्रगान के बारे में कौन से कथन सत्य है। पहला कि राष्ट्रगान के नियमों का पालन न करने पर कड़ी कार्रवाई का प्रावधान किया गया है, और दूसरा ये हर नागरिक का मूल कर्तव्य है कि वो राष्ट्रगान का आदर करे। अब क्या लगता है, क्या ऐसा है कि भाई ना करने पर कड़ी कार्रवाई की का प्रावधान किया गया है? तो आपको यकीन नहीं हो तो केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या इनमें से कोई नहीं, आपको सत्य बताने हैं। तो इसका आंसर मैं बता देता हूँ आपको अब, आप सी इसका आंसर है, यानी कि दोनों के दोनों बिल्कुल सही हैं। भाई बिल्कुल सही बात है, अगर आपने इसका पालन नहीं किया तो कड़ी कार्रवाई होती है और हर नागरिक का ये मूल कर्तव्य है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, मूल अधिकार नहीं है, मूल कर्तव्य है। तो इसलिए कर्तव्य में 51 है ना, 51, 51 ए के ए वाले हिस्से में आप देखेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा गया है कि हर व्यक्ति, हर भारतीय जो है अपने राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान का क्या कहना चाहिए, आदर करेगा, उसका सम्मान करेगा, ये उसका मूल कर्तव्य है। और आपको मालूम है कि मूल कर्तव्य का क्या कहना चाहिए, कि मानो ना मानो ऐसा वाला मामला है, वो तो मूल अधिकार होता है जिन पे कार्रवाई हो सकती है, लेकिन मूल कर्तव्य तो कोई कार्रवाई नहीं करता है, है ना, ये तो आपको पता ही है। तो क्योंकि सिर्फ ये हमारा मूल कर्तव्य है भाई, हम मान ले मान ले, नहीं माने माने, इसीलिए इन्होंने एक्ट भी बनाया हुआ है <laughs> है ना। राष्ट्रगान के नियमों का अगर आपने पालन नहीं किया तो कड़ी कार्रवाई भी होगी, इसीलिए फिर ये बनाना पड़ा है, आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो एक तरफ यहाँ ढिलाई भी थी, लेकिन जब ढिलाई बहुत ज़्यादा हुई तो फिर ये भी करना पड़ गया, समझ गए। चलिए अब आइए देख लेते हैं थोड़ा सा, मैं आपको बता देता हूँ कुछ कि कहाँ से ये आया है पूरा, अगर आप भूल गए हो तो। जैसे कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी सभी जानते हैं आप हमारे गुरु जी को, है ना। तो इनकी बंगाली भाषा में इन्होंने जनगण मन लिखा हुआ था, एक कविता के रूप में लिखा था, लेकिन इसे सबसे पहली बार 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय Congress का वार्षिक सम्मेलन हो रहा था और उसके दूसरे दिन इसको गाया गया। लेकिन इसको ध्यान से सुनिए, ये गाया उस दिन गया, लेकिन वो बंगाली भाषा में ही गाया गया था, हिंदी में नहीं गाया गया था। हिंदी में तो इसको हमने किया है, और जब हमने किया हिंदी संस्करण जब किया तो कब किया, 24 जनवरी 1950 को, तब संविधान सभा ने इसे औपचारिक तौर पर अपनाया था, ठीक है। याद रखेंगे, जनगण मन हिंदी संस्करण, हमने बंगाली संस्करण नहीं अपनाया था, हमने कौन सा अपनाया था, हमने हिंदी संस्करण अपनाया था 24 जनवरी 1950 को। राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम, अब ये एक अधिनियम आ गया, अब मालूम है ना मूल कर्तव्यों में रखा गया है। ये देखिए यहाँ पर देखिए, मैं बताता हूँ आपको, ये देखिए है ना, कहाँ चला गया, ये देखिए अनुच्छेद इक्यावन ए के ए हिस्से के मुताबिक हर नागरिक का मूल कर्तव्य है कि वो राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। अब ये मूल कर्तव्य बोलने से पालन करो नहीं करो फर्क नहीं पड़ता, इसीलिए राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण एक्ट, ये एक्ट है, अब ये कानून है भाई, 1971 में ये बना दिया गया था, और उसकी धारा 3 के मुताबिक राष्ट्रगान के नियमों का पालन न करने पर और इसका अपमान करने पर कड़ी कार्रवाई का प्रावधान किया गया है। आप समझ गए होंगे बात, ठीक है। तो एक्ट याद रखिएगा 1971 में आया था, है ना, और इक्यावन ए में लिखा हुआ है, तो यहाँ छूट है और वहाँ कानून है, तो भाई धारा 3 के तहत आप पे सोच लीजिए प्रावधान है, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन किसके द्वारा सुशासन सूचकांक 2021 जारी किया गया, यानी गुड गवर्नेंस इंडेक्स जो है कौन जारी करता है? क्या प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग जारी करता है, नीति आयोग जारी करता है, गृह मंत्रालय जारी करता है, या फिर सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय जारी करता है? तो इसका सही उत्तर है ए, यानी कि प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग, ये इसको जारी करता है, याद रखेंगे ए ऑप्शन, ठीक है। अब इसमें कौन कौन रहे हैं इस बार वो देख लीजिए भाई। अभी हमने हाल ही में, ए इसका आंसर है, 25 दिसंबर को हम क्या मनाते हैं, गुड गवर्नेंस डे, है ना, आपको पता है श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस पर हमने सुशासन दिवस मनाया हुआ है, है ना। तो सुशासन इसी दिन जो है ये सुशासन सूचकांक 2021 जारी करते हैं, और ये करते हैं प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग। <coughs> इसमें होता क्या है, इसमें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में शासन की स्थिति, भाई कि कैसा शासन चल रहा है, ऐसी सरकारों द्वारा लिए गए तमाम प्रशासनिक फैसलों के प्रभाव का आकलन करते हैं कि भाई आपने अपने राज्य के लिए जो फैसले लिए उस राज्य की सरकार ने वो कैसे लिए, ठीक है। तो ऐसा तय करने के इनके पास कुछ दस क्षेत्रों को कवर करते हैं, दस क्षेत्रों की स्टडी करते हैं कि इन, मतलब एक तरह से समझ लीजिए इन्होंने दस पैरामीटर बनाए हैं और हर राज्य को इसी दस पैरामीटर पे ही चेक करते हैं। अब उनके दस पैरामीटर में जो फिट बैठेगा बस वही रैंक नंबर वन ले जाएगा। तो रैंक नंबर वन लेके कौन गया है, है ना, रैंक नंबर वन लेके कौन गया है ये आपको ध्यान रखना, गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा समग्र रैंकिंग में ये शीर्ष स्थान पर हैं। जबकि केंद्र शासित प्रदेशों, जितने भी हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें अगर आप देखेंगे तो कौन है भाई, मालूम होगा आपको केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली ने समग्र रैंकिंग में प्रथम स्थान हासिल कर लिया है। उत्तर प्रदेश ने सभी क्षेत्रों के जो वाणिज्य एवं उद्योग में उसमें प्रथम स्थान हासिल कर लिया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंडेक्स याद रखिएगा कौन ने किसमें किया। तो मैं फिर से बोल देता हूँ एक बार कि राज्यों में बात करेंगे समग्र रैंकिंग में गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा ने पहले स्थान को हासिल किया, और वहीं केंद्र शासित प्रदेश की अगर बात करें तो उसमें दिल्ली ने समग्र रैंकिंग में प्रथम स्थान ले लिया, और वाणिज्य और, और उत्तर प्रदेश ने वाणिज्य एवं उद्योग में प्रथम स्थान हासिल कर लिया। तो ये था गुड गवर्नेंस का, है ना, जो आपने समझ लिया होगा। अब आते हैं भैया लास्ट क्वेश्चन में हमारे, आपको बताना है कि जो भारतीय सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, है ना, भारतीय सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, इसके संबंध में कौन से कथन सत्य हैं। ये वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्था है, मतलब ये जो एक कोई मंत्रालय है इसके अंदर ये एक इंडिपेंडेंस इंस्टीट्यूट है, ये कहना चाहते हैं। इसकी स्थापना पाँच जून उन्नीस सौ इक्यावन को हुई थी, इक्यानवे को हुई थी। इसका उद्देश्य भारत से सॉफ्टवेयर निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट करना, मतलब भारत से आप सॉफ्टवेयर जो बन रहा है भारत में सॉफ्टवेयर, उसको एक्सपोर्ट करना, बेचना, ताकि हम ज़्यादा पैसे कमा सकें डॉलर में, और उसको बढ़ावा देना और उसकी वृद्धि करना, क्या ये उद्देश्य है इसका भारतीय सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का, तो आपको बताना है, ठीक है। तो याद रखिए बस इसका पहला वाला ऑप्शन ही गलत है, बाकी दो और तीन दोनों सही हैं, ठीक है, दो और तीन दोनों सही है, यानी कि आंसर बी, दो और तीन दोनों सही हैं। भाई निर्यात तो करना है, और ये पाँच जून उन्नीस सौ इक्यावन को ही बना था, लेकिन ये इस मंत्रालय के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है, ये सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखेंगे। ये देखिए, ये देखिए, सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्था है, है ना, software technology park of India. बस यही है इसमें। तो आज के लिए दोस्तों सिर्फ इतना ही, है ना, फिर मिलूंगा आपसे आज के करंट अफेयर में, है ना, तीस दिसंबर के, ठीक है। तो मैं दोपहर तक उसे डालूंगा, तब तक आप इसमें बने रहें। अगर आपको ये करंट अफेयर इस तरह के, देखिए सिर्फ हम करंट अफेयर उन पर बात करेंगे जो वाकई आ सकते हैं, मैं जबरन करंट अफेयर नहीं बनाना चाहता, इसीलिए मैं बहुत छांट करके पांच क्वेश्चन आपके लिए लाता हूँ, है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ रहा होगा और इसको आप नोट्स बना रहे होंगे इसके, है ना। बाकी आप चिंता मत करिए, आप फेसबुक पे भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर मैं इसकी ये जो है ये पूरे पीडीएफ वगैरह सब शेयर कर देता हूँ इसकी, वहाँ पर भी, इंस्टाग्राम पर भी, हर जगह शेयर कर देता हूँ। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आप चाहें तो यहाँ से भी नोट कर सकते हैं, है ना। ऐसी कोई भागदड़ी नहीं मची कि आपको कहीं और भी जाना है, आपको बस यहीं से इसको नोट कर लीजिए, कुछ पॉइंट बना लीजिए अपने लिए, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपके लिए सिर्फ इंपॉर्टेंट लेकर के आ रहा हूँ क्योंकि आपको मालूम है कि इन्हीं में से कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो बस ठीक है दोस्तों, आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत तरह की वैकेंसीज़, उनके डेट्स, और आपको मालूम है मैं हर तरह की जानकारी आपके पास पहुंचाता ही रहता हूँ, ठीक है। और इस तरह के न्यूज़ की और ये जो इंपॉर्टेंट कवर होते हैं, है ना, इन सब के बारे में डिस्कशन करता ही रहता हूँ। तो सब चीज़ों की जानकारी के लिए इस चीज़ को अपने आपसे जुड़े रखिए, है ना। नोटिफिकेशन का बेल जो है, आइकन जो है, उसे प्रेस करके रखिए ताकि कोई भी वीडियो लाऊं तो आपको मिल जाए। अपने दोस्तों तक इस चीज़ को पहुंचाइए जो बेचारे इधर उधर हैं, बहुत भटकाव बहुत है, आपको पता है, ठीक है। और इन भटकाव के बीच में हमें चाहिए एक असली चीज़ जो हमें काम में आए, है ना, नहीं तो बहुत कचरा मचा हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।